हर हर महादेव, देवों के देव महादेव जी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता गौरा पार्वती के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गणपति ललनमा के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब गुरु भाई बहनों के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता पिता के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहन, मैं एक कथा सुनाने जा रही हूँ, इस कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। आधी नहीं, आधी सुनने में शिव गुरु का अपमानित होती है, पूरा सुनने में ज्ञान होती है, इसलिए कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। हर हर महादेव, घर घर महादेव। गुरु भाई बहन, एक बहुत बड़ा जंगल था। जंगल था, वो बारह कोस का जंगल था, बहुत बड़ा जंगल था। उस जंगल में बहुत बड़े बड़े जीव जंतु रहते थे, बहुत बड़े बड़े जीव जंतु रहते थे। उस जंगल में एक बुढ़िया थी, एक बुढ़िया थी, जंगल में अपना कुटिया बनाकर, झोपड़ी बनाकर रहा करती थी। वो जो बुढ़िया थी उसका एक बेटी भी थी, एक बेटी थी। वो बूढ़ी माता क्या करती थी कि लकड़ी काटती थी और लकड़ी काट कर और गांव ले जाकर बाज़ार में बेचती थी और कहती थी कि भाई हम लकड़ी बेचकर अपना परवरिश करते हैं, लेकिन अगर जो आप लोग दुकान करते हैं, दुकान वाला मालिक हैं, घर का मालिक हैं, जो भी हैं, वो थोड़ी सी दान करते तो हम बूढ़े और बेसहारों और गरीबों को मदद करते हैं। हम चाहते हैं कि कोढ़िया, लंगड़ा, लूल्हा और जितने जो निर्धन हैं, गरीब कन्या कुमारी, सबको हम मदद करते हैं और मदद कर मांग ले जाकर अपना भी बिजनेस करके लकड़ी बेचकर परवरिश करते हैं, उन लोगों की मदद करते हैं। और मंदिर जाती थी बूढ़ी माता, शंकर भगवान के पूजा करती थी। मंदिर जाती थी तो मंदिर में जितना चढ़ावा चढ़ता था और सहेट कर ले आती थी और मंदिर में जो भी पूजा करने जाते थे उस पर दबाव किया करती थी कि देखिए गुरु भाई बहना, आप लोग मंदिर में ये चढ़ावा चढ़ाइए, नहीं तो मंदिर नहीं आइएगा। मंदिर में साड़ी चढ़ाइए, चावल चढ़ाइए, अनाज चढ़ाइए, साग सब्जी लाइए। यदि नहीं लाइएगा तो भगवान को हम भोग कैसे लगाएंगे? भगवान को भोग नहीं लगाएंगे तो भगवान रुष्ट हो जाएंगे। आज हम सपने में देखे हैं कि भगवान बोले हैं कि कम से कम सारी लोग मिलकर मंदिर में मेरा दस के जी चावल चढ़ना चाहिए, दस के जी सब्जी हो जाना चाहिए, दो के जी चावल हो जाना चाहिए, दाल हो जाना चाहिए, इतना पैसा सब मिल के चढ़ाइए। ऐसे करके और बुढ़िया माता ढोंग किया करती थी।
सारी लोग जो थे वो बुढ़िया का बात मानते थे और मंदिर में चढ़ावा चढ़ाते थे और बुढ़िया सारी सब चढ़ाए हुए धन को समेट कर अपना झोपड़ी में ले जाती थी और खूब मज़े से खाती थी और पूरा अच्छे अच्छे पहनती थी, अच्छे अच्छे खाती थी, माँ बेटी आज़ाद करती थी। एक दिन माता बंसती और माता पार्वती दोनों वन में बैठे थे बैठे थे और बुढ़िया को सारी लीला देख रहे थे और कह रहे थे माता पार्वती अपने बंसती बहन से कि सुनो बंसती बहन, क्या कहूँ, एक बुढ़िया है जो पूरे नगर के लोग को परेशान कर रखी है। अब मेरे पास कोई उपाय नहीं है कि क्या करूं। हमें तो समझ में नहीं आता है कि पुण्य के नाम पर पूरा पाप बना कर रखा है। जो दान करते हैं उन्हें तो लगता है कि सचमुच में हम दान करते हैं और भगवान को भोग लगता है, महादेव खाते हैं, माता पार्वती खाते हैं, लेकिन ये तो बुढ़िया अपना आज़ादी का झंडा उड़ा रही है, जंगल में रहती है लेकिन आज़ाद करती है, सब धान जो है चढ़ाए हुए धन को लाकर और बेचती है, खाती है, उड़ाती है। इसे कैसे रोकें? माता बंसती बोले, बहन पार्वती, मेरे पास एक उपाय है। इतना आसानी उपाय है कि बुढ़िया तो बेचैन हो जाएगी और ये सारी राज अपने से खोल देगी। माता पार्वती बोले, बहन क्या उपाय है बताओ, हमें बता दो। बोले, बहन जी देखो, मैं एक अपने शक्ति से एक बच्चा बनाती हूँ, लड़की, और उस उस बच्चा को बुढ़िया के झोपड़ी कुटिया के पास धर लाएंगे, झोपड़ी के पास धर लाएंगे और बुढ़िया इस बच्चे को कितना ही मारना चाहेगी लेकिन बच्चा नहीं मरेगा। बुढ़िया को पोसना पड़ेगा, तो बुढ़िया के पास उतना वक्त नहीं रहेगा और बुढ़िया ढोंग करना कम कर देगी और ये बच्चा जो है बुढ़िया को परेशान कर देगा। बोले ठीक है। एक क्या किए बंसती माता कि अपने शक्ति से एक बच्चा बनाए कन्या, एक दिन का कन्या, और एक लाल रंग का कपड़ा में लपेट के और उस बुढ़िया के झोपड़ी के आगे धर दिए। बुढ़िया को झोपड़ी के आगे धर दिए। ये बुढ़िया निकली, वो बच्चा पूरा हाँ हाँ चिल्ला रहा था, रो रहा था। सुबह हुआ, बुढ़िया निकली तो देख रही कि एक बच्चा फेंका हुआ है। ये क्या की कि इधर उधर देख ली और बुढ़िया के कले बुढ़िया ने कलेजे पर उसका बच्चा को चढ़ गई।
बुढ़िया को कल, बुढ़िया कलेजे पर बच्चा को चढ़ गई, कचकचा के दोनों पैर लात दे दी, लेकिन बच्चा को कुछ नहीं हुआ। बच्चा थोड़ा सा भी आवाज़ नहीं किया बुढ़िया को चहकने से शरीर पर। और जब बुढ़िया उतरी तो सोची कि बच्चा मर गया होगा, लेकिन बच्चा और ज़ोर से चिल्लाने लगा। उसका जो बेटी थी वह निकली, कह रही है कि माँ ये बच्चा कहाँ से लाई हो, इस बच्चे को मिट्टी में गाड़ दो। ये बोल रही है जीवित बच्चा है बेटी, इसको कैसे गाड़ दी, इसे तो मार भी रहे हैं तब पर भी नहीं मर रही है। ये बच्ची, इसका बेटी जो थी वो भी जी जान धो के बच्चे को बहुत मारने का कोशिश की, बच्चा नहीं मरा, क्योंकि बच्चा तो प्राकृतिक का देन था, बच्चा तो प्राकृतिक का था, तो बच्चा मर कैसे जाता। बच्चा नहीं मरा तो ये बुढ़िया क्या की कि बच्चा को पोसने लगी कि चलो इसको पोस लेते हैं, पोस लेंगे तो नौकरानी बन जाएगी मेरे घर। बुढ़िया जब एक साल पोसी बच्चा को, तो एक साल होते होते बुढ़िया का बच्चा जो लड़की जो थी वो देखने में लगने लगा कि पाँच साल का है। जैसे लगे कि बुढ़िया बच्चा बढ़ने का एक जो तो बढ़े दो जो, बढ़े का दो जो तो बढ़े चार जो, इतना जल्दी बड़ी हो गई, इतना जल्दी बड़ी हो गई कि बुढ़िया तो सोच भी नहीं रही थी कि इतना जल्दी बड़ा हो जाएगी। बुढ़िया को थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ पोसने में, थोड़ा सा इधर उधर जाती थी तो ध्यान लगा हुआ रहता था कि बच्चा को दूध नहीं पिलाए हैं, बच्चा को भोजन नहीं कराए हैं, बच्चा कैसे होगा। जब बच्चा बड़ी हो गई तो ये नौकरानी बनाकर बुढ़िया घर में रखने लगी। बुढ़िया जो थी बहुत <clears throat> काम करवाती थी बच्चे से, इस लड़की से बुढ़िया बहुत काम करवाती थी, घर के सारी काम करवाती थी। बुढ़िया जाती थी लकड़ी बेचने तो इसको भी साथ लेकर जाती थी। बुढ़िया जाती थी भीख मांगने तो इसे भी साथ लेकर जाती थी। बुढ़िया जाती थी मंदिर चढ़ावा चढ़वाने को लिए तो इसे भी साथ लिया जाता लेकर जाती थी। ये लड़की खुशी खुशी सगरो चल जाती थी, सगरो चल जाती थी। एक दिन का बात है कि ये बच्ची सात साल का हो गई धीरे धीरे, तो बच्ची देखने में लगने लगी कि दस साल और बारह साल का है। तो ये बुढ़िया बोली कि अरे सुनो, तुम्हें तो हम रोज़ खाना खिलाते हैं और अपने पास रखते हैं, तू तो मेरा बेटी नहीं है। लड़की बोली मुझे कोई पता नहीं, हम किसका बेटी हैं, तुम्हारे पास कैसे आए नहीं आए मुझे नहीं पता, लेकिन क्या कहना चाहते हैं वो मुझे बताइए। बोले सुनो, ऐसा है कि तुम मेरे लिए जाओ फूल ले आओ, कमल का फूल और रात रानी का फूल, और दिनों दिन लौट जाना। यदि दिनों दिन नहीं लौटेगी तो फिर तुम मेरे घर नहीं लौटना।
बोले कि दिनों दिन लौट जाएंगे और नहीं तो नहीं लौटेंगे। बोले कि हाँ। बोले माँ कमल का फूल कहाँ मिलेगा और रात रानी का फूल कहाँ मिलेगा? ये माघ का महीना है तो कमल का फूल कैसे मिलेगा और रात रानी का? बोले कि जाओ लेकर आओ, नहीं तो घर में नहीं रहने देंगे, तुम्हें मार काट के भर देंगे। बोले ठीक है। ये लड़की निकाल दी घर से, घर से निकाल दी और चलने लगी। चलते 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 उसको दोपहर बीत गया। दोपहर बीत गया तो भगवान की जाचना, माता पार्वती और माँ बंसती दोनों आपस में बात कर रहे हैं कि ये लड़की के फूल नहीं मिलेगा तो बुढ़िया तो रहने नहीं देगी, और बुढ़िया नहीं रहने देगी तो उसका राज कैसे खुलेगा, उसका पोल कैसे खुलेगा। इसलिए कुछ रचना रचना पड़ेगा। क्या किए कि एक छोटा सा भगवान का मंदिर था जंगल में, भगवान का मंदिर था। उसी मंदिर के पास सावन, भादो, आश्विन, कार्तिक, अगहन, पूस, माघ, फागुन, चैत्र, वैशाख, जेठ, आषाढ़, बारहों भाई वहाँ पे बैठे थे। माघ का महीना था, ठंड का मौसम था। बारहों भाई अपना आग जलाकर अपना आग हाथ सेक रहे थे, अग्नि जलाकर लकड़ी तोड़ तोड़ के। उसी जगह पे ही लड़की पहुंची। बहुत ठंड था, इतना ठंड था कि पूरा पहाड़ी पे बर्फ जम रहा था। बारहों भाई देखे तो कहने लगे कि अरे इतनी छोटी बच्ची कहाँ जा रही हो? ये लड़की बोली भैया हम जा रहे हैं कमल का और रात रानी का फूल लाने, हम एक बुढ़िया के पास रहते हैं और बुढ़िया बोली है फूल लाने को लिए। बोले बहन आ जाओ, पहले हाथ सेक लो, ठंड है। ये क्या किए कि एक भाई उसमें से अपना चादर सबसे पहले दे दिए इसके शरीर पे। ये चादर ले ली अपना शरीर पे और बैठ गई, हाथ सेकने लगी। फिर बोली भैया यदि हम समय से फूल लेकर नहीं पहुंचेंगे तो हमको जो बुढ़िया रखती है वो नहीं रुकने देगी, जाते हैं खोजने। ये बोले कि हम फूल देते हैं। बोले कि अरे आश्विन मास रात रानी का फूल इसको दे दो, अरे भादो मास कमल का फूल दे दो। तो भादो और आश्विन मास दोनों वहाँ पर कमल का फूल पूरा चादर भर के दे दिए। बोले लो ले जाओ। अभी कर रही है कि आप लोग तो इतना देरी बिलमा लिए, अब घर कैसे जाएंगे, तो मेरा समय ही नहीं बच रहा है जल्दी पहुंचने का। बोले रुक जाओ। एक कमल का फूल नीचे धर दिए और इसको बोले इस कन्या को कि अपना पैर धरो इस पे। कन्या पैर धरी ये जो आश्विन मास थे वो फूल को उड़ा दिए। फूल पहुंच गया उसको दरवाजे पे लेकर। वो लड़की बोली, माँ माँ। बोली, क्या हुआ? ये तो शाम से पहले ही आ गई, फूल लेकर आई। यदि फूल नहीं लाई होगी तो तुम्हें दो टुकड़े कर देंगे। बोली, माँ खोलो तो केवाड़ी। केवाड़ी बुढ़िया खोली तो देख रही है कि ये तो फूल लेकर, इतना फूल लेकर आई है, इतना फूल लेकर, एक सुंदर सा चादर अपना शरीर पे रखी हुई है। बोली, इस चादर तुरंत कहाँ से लाई? बोले, क्या कहूँ माँ, एक मंदिर के पास बारह भाई थे, आग लहरा कर ताप रहे थे, तो उन्होंने ही मुझे मंदिर दिए हैं ये चादर और ये फूल वहीं से तोड़े हैं, लो फूल। भला बुढ़िया फूल क्या करती, बुढ़िया फूल फूल को फेंक दी, बुढ़िया फूल को फेंक दी और इसे भोजन दे दी, सूखी रोटी। सुबह हुआ तो अपने आपस में माँ बेटी बात कर रही कि माँ ये तो मरी नहीं, अब क्या करें? बोले, बेटी ऐसा करो, इसको बोलो कि आम लाएगी, क्योंकि माघ का महीना में आम नहीं मिलेगा, तो आम लाने को बोलो। वो गई, वो बोली, जाओ आम ले आओ टोकरी भर के, यदि यदि आम नहीं लाओगी तो तुम्हें घर में रहने नहीं देंगे। बोली, आम दो टोकरी भर के तो नहीं लाएंगे, दो लाएंगे। बोले, नहीं टोकरी भर के लाना। ये लड़की फिर रोते बिलटते चली गई उसी पास, उसी के पास। फिर बारहों भाई आग जला करते ताप रहे थे, हाथ को सेक रहे थे। फिर बोले कि फिर ही लड़की आ गई है। फिर बारहों भाई वहाँ पर बैठे हुए थे। बोले कि क्या हुआ बहन? बोले, भैया कल तो फूल ले जाकर दिए, अब आज आम मांगी है, आम कहाँ से लाएंगे? बोले, देखो ऐसा है कि आम तुम्हें हम देंगे, बैठो। एक का बोले, भाई बैसाख भाई जेठ, कुछ आम कच्चे कुछ पक्का इसे दे दो। तो भाई बैसाख भाई जेठ चादर फैलाए, चादर में भर गया, इसे आम दे दिए। बोले, जाओ लेकर जाओ। ये लड़की जो थी तो क्या करती थी कि दो पत्थर पे अपना जल चढ़ाती थी और कहती थी, हे भगवान हम आपको पूजा करते हैं, हम नाम नहीं जानते हैं लेकिन आपको हम पूजा करते हैं, आप मेरे हर दुख सुख में साथ दीजिएगा। ये लड़की गई तो फूल सबसे पहले उसी पत्थर पे धर दी थी और आम ले ली और आम ले जाकर उसी पत्थर पे चढ़ा दी। अपने माँ बुढ़िया को बोली, लो माँ मैं आम लेकर आया हूँ। बोली, इस सीजन में तू आम लेकर आ गई हो? तो हाँ। बुढ़िया देख रही है तो सचमुच में चादर भर के आम ले आई बच्ची।
आम जब ले आई तो देखी बुढ़िया पूरा ठेठा ठेठा खाई, पूरा पेट भर कर के गप गप खाई माँ बेटी। और सुबह में बोली, अरे हम खुद से जाएंगे आम लाने को लिए, ये तो इतनी सी लाई है, चलो हम भी जाएंगे। माँ बेटी चल दी आम लाने को लिए। आम लाने को लिए चल दी तो चलते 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 उसी जगह पर पहुंची जहाँ पर बारहों भाई थे। जहाँ पर बारहों भाई थे वहीं पर बुढ़िया पहुंची। बारहों भाई बोले, बूढ़ी माता आप कहाँ जा रहे हैं? बोले कि अरे तू बीच में मेरा रास्ते में टोकने वाले कौन हो? बोले हम बारह भाई हैं। बोले अच्छा बारह भाई है, तुम्हारे पास से ही मेरा वो पास जो लड़की रहती थी वो ले जाती है फूल और आम, तो हाँ हम ही दिए हैं, बैठो हम तुम्हें भी देंगे। उसे क्या किया कि हम बैठेंगे तुम्हारे पास, जितना आम है वो दे दो, किधर है पेड़, हम खुद को तोड़ लेंगे। आम बता दिए बारहों भाई कि देखो आम का पेड़ है, तोड़ लो। बुढ़िया जब तोड़ने गई तो जैसा ही आम का फल छुई, जैसा ही बुढ़िया राक्षसिनी बन गई, क्योंकि मंदिर में के नाम पे पाप करती थी। दोनों माँ बेटी राक्षसिनी बन गई और राक्षसिनी बन गई और चिल्लाने लगी कि आहा, हमने तो भगवान का कोई कभी पूजा किया ही नहीं, हमने तो मंदिर जाते थे, चढ़ावा चढ़वाते थे, उठाकर लाते थे, उसको बेचते थे, खाते थे, बुनते थे, उससे राज करते थे, हम तो कोई पूजा किया ही नहीं। हम गांव-गांव में पूरा मांगते थे और मांग मांग के हम भगवान के नाम पे और ये करते थे, वो करते थे, ऐसे करते थे, मौज करते थे। पूरा चिल्लाने लगी ऐसे कर कर के बुढ़िया, और अपना रूप पूरा पागलों की तरह राक्षसिनी बन के दिखाने लगी। पूरा लोग ठगनी उसको नाम धर दिए और सारी लोग अपना गांव जवार से उसको निकाल दिए कि ये बुढ़िया राक्षसिनी है, राक्षसिनी है। पूरा जो भी उसको बोले वो खिखिया के उस पर दौड़ेगी राक्षसिनी। वो जंगल में ही रहने लगी, पूरा बिलटने लगी। अब ये माता बनसती और पार्वती सोचते हैं कि इस कन्या को तो हम इसके पास रख दिए, कन्या तो बड़ी हो गई, अब इसका ठिकाना लगाना होगा। उसी रास्ते से एक राजकुमार जा रहा था, तो ये तो बहुत सुंदर कन्या थी, परी थी। राजकुमार को नज़र पड़ गया इस कन्या पे, तो राजकुमार को नज़र पड़ गया तो राजकुमार देखा तो मोहित होके कह रहा है कि आप मुझे पानी एक लोटा पिला दीजिए, हमें बहुत ज़ोरों से प्यास लगा है। ये लड़की बोली कोई बात नहीं, हम पानी क्या खाना भी खिला देंगे, आइए बैठिए। खाना उसे बनाकर खिलाई।
बोले वो लड़का राजकुमार, आपके घर में कौन रहते हैं? बोले, मेरे घर में कोई नहीं रहते हैं, मेरे माता पिता कोई नहीं है, हम एक अनाथ हैं। क्या कहना चाहते हैं? राजकुमार बोला, हम आपसे शादी करेंगे। ये लड़की बोली, तो मेरा कोई नहीं है, क्या आप मुझे स्वीकार करेंगे? राजकुमार बोला, हाँ हम स्वीकार कर लेंगे। इससे शादी कर लिया। शादी करके और अपना घर ले गया। अपना घर ले गया तो राजकुमार का माता पिता अंधी थे, उनका नेत्र जो से दिखता नहीं था। ये लड़की को दरवाजे पर जाते ही माता पिता का आँखों का रोशनी आ गया। माता पिता का आँख का रोशनी आ गया। दोनों देखने लगे कि मेरा बेटा और बहू दोनों द्वार लगे हैं। बड़े खुशी मिला कि मेरा, मुझे तो दिखता ही नहीं था, लेकिन मेरा बहू दुहारी पे आई है तो मुझे दिखने लगा। और ये लड़की जब घर में गई तो पूरा अन्न धन भर गया उस घर में और किसी चीज़ का कमी नहीं रहा, सारी खुशियाँ उसके घर में भर गया। इसके माता पिता के रोशनी हो गया, घर में धन लक्ष्मी का प्रवेश हो गया और पूरा सुख शांति जीवन बीतने लगा। इसे बहुत प्यार करने लगे, घर में नौकर चाकर दुनियादारी पूरा सब कुछ हो गया। इसके जो सास ससुर थे वो बहुत प्यार करने लगे और ये लड़की खुशी जीवन अपने पति के साथ बिताने लगी। और बुढ़िया एक पागल और राक्षसिनी बनकर जंगल में भटक भटक के रहने लगी। जिस तरह से उसे रहना चाहिए उसी प्रकार वो रहने लगी। गुरु भाई बहना, भगवान को भक्ति करो तो सच्चे मन से, हृदय से, ढोंग से नहीं, ठग के नहीं। मुझे जल ही हो तो जल ही चढ़ाएंगे भगवान के पास, मिश्री नहीं रहेगा तो मिश्री लेकर नहीं जाएंगे, जल लेकर ही जाएंगे। सच्चे हृदय से भगवान के पास जाएंगे तो भगवान मुझे स्वीकार लेंगे। यदि मन में कपट लेकर और भगवान के लिए भोग लेकर जाएंगे पूरे प्रात में भर के तो भगवान नहीं स्वीकारेंगे। गुरु भाई बहना, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। हर हर महादेव, घर घर महादेव।